Hello everyone, welcome back to our channel Bondoflearning. आज हम इस वीडियो में टेंसेस जो हैं, Present tense जो है आपका, उसमें किस तरीके के अलग-अलग टाइप के सेंटेंसेस को आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में किस तरीके से फ्रेम करेंगे। अगर आपको हिंदी में सेंटेंसेस आते हैं तो किस तरीके से आप उन्हें, अ, जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें देखेंगे। क्या फार्मूले होंगे हमारे पास सिंपल प्रेजेंट के, कॉन्टिन्यूस के, प्रेजेंट परफेक्ट के एंड परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के, हर चीज़ हम इस जो वीडियो है इसमें डिस्कस करने वाले हैं। इस तरीके का जो एक पेज है जिसमें कि आप नोट्स बनाकर अपने रूम में चिपका सकते हैं, जिससे कि आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हमेशा क्लियर रहेगा। जब भी डाउट होगा आप ये जो है इस तरीके की शीट को आसानी से फॉलो कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले देखिए सिंपल Present tense। जैसा कि आपको पता है हमारे जो तीन टेंसेस होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, तीनों के ही जो चार होते हैं सब डिविजन्स आप बोल सकते हैं वो होते हैं। आज हम Present tense के ही बात करेंगे इस वीडियो में। Present tense में आप एक पॉजिटिव sentence, अफर्मेटिव sentence जो कि आप सिंपली स्टेटमेंट जिसे बोल सकते हैं, उसको कैसे लिखेंगे, ठीक है। सारी ही चीजें हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में, परफेक्ट में एंड परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में भी देखेंगे। उसी sentence को अगर आपको नेगेटिव बनाना है या वैसा ही मिलता जुलता sentence अगर आपको इंटेरोगेटिव में बनाना है तो आप किस तरीके से बनाएँगे, क्या हमारे बेसिक फार्मूलाज रहेंगे। ओके, वन बाय वन हम ये सारी चीजें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आई थिंक इस वीडियो को देखने के बाद Present tense के जितने भी आपकी, अ, जो भी क्यूरीज हैं, जो भी कंफ्यूजन्स हैं, वो सारे क्लियर हो जाएँगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अब हम देखते हैं सबसे पहले सिंपल Present tense। तो सिंपल Present tense का मतलब है, अब इसमें किस तरीके के जो सेंटेंसेस आते हैं, कौन-कौन से हैं सेंटेंसेस जो सिंपल Present tense के अंडर आते हैं, इसके लिए आप मेरा जस्ट इससे पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जिसमें हमने डिटेल में बात की है कि किस तरीके के सेंटेंसेस सिंपल प्रेजेंट में आते हैं, किस तरीके के सेंटेंसेस प्रेजेंट कंटिन्यूअस में आते हैं। वहां सिर्फ हमने डिस्कस किया है कि टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस कौन-कौन से होते हैं जो कि जिनकी हेल्प से आप, अ, ये पता लगाएँगे कि ये वाला जो sentence है ये कौन से टेंस में जाएगा। तो वो हम यहाँ डिस्कस आज नहीं करेंगे, उसके लिए आप वो पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। सिंपल में जब मैं बात करूँ अफर्मेटिव sentence की, तो यहाँ हम जो सब्जेक्ट है वो singular as well as plural दोनों को लेके चलेंगे, क्योंकि हम दोनों में ही बातें करते हैं। हमारा सब्जेक्ट प्लूरल भी होता है, आई के साथ भी होता है, यू के साथ भी होता है, और बहुत से बार हमारा जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर भी होता है, ठीक है। अगर आपका जो sentence है वो सिंपल sentence है, पॉजिटिव sentence है, सिंपल Present tense का एक, अ, जो है sentence है अफर्मेटिव, तो अगर उसमें आई वी यू या दे आ रहा है या फिर दो लोगों की बात हो रही है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सब्जेक्ट रखेंगे, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म से मतलब होता है वर्ब का बेस फॉर्म, ठीक है। तो कहीं आपको बेस लिखा हुआ मिलेगा, कहीं फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ मिलेगा, और आप इसको सिंपली वर्ब भी बोलेंगे तो भी इसका मतलब यही है कि आपको उसमें वर्ब ऐड कर देना है जो उसका बेस फॉर्म है, ठीक है। तो ये बात है प्लूरल के लिए। सिंगुलर ही she it में आप क्या करेंगे, वर्ब का बेस फॉर्म लगाएँगे, उसके साथ आप या तो एस ऐड करेंगे या ई एस ऐड करेंगे। अब कहाँ एस लगता है, कहाँ ई एस लगता है, उसके लिए आपको जो वर्ब्स हैं उनके फॉर्म्स को लर्न करना होगा, उनके रूल्स को आपको जानना होगा। उसके भी बहुत सारे वीडियोस चैनल पे हैं, आप जाके देख सकते हैं। अभी सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि आई वी यू दे के साथ जब इंग्लिश में sentence बोलेंगे तो वर्ब का first form, he she it के साथ बोलेंगे तो उसमें जैसे प्ले का प्लेज हो गया यहाँ पे। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ ध्यान रखनी है। अब क्या करना है, जैसे ही आपने ये चीजें सीख ली, मैंने यहाँ एक sentence दिया है, वह क्रिकेट खेलती है, ठीक है। तो गर्ल की बात कर रहे हैं इसलिए आ गया she, plays खेलने के लिए आ गया, और क्रिकेट जो है वो खेलती है, वह क्रिकेट खेलती है, she plays cricket. Okay, ये एक सिंपल sentence हो गया। मैंने यहाँ एक sentence दिया है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। आप कोशिश करें कम से कम पाँच सेंटेंसेस अपने आप फ्रेम करें इस तरीके से। क्या करना है, जैसे मैथ्स में एक फार्मूला होता है उसी टाइप से यहाँ पे एक फार्मूला दिया हुआ है। आप कोशिश करें कि दो तीन सेंटेंसेस आप आई वी यू दे के साथ बनाएँ, ही she it, सारे जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ एक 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 sentence आप बनाइए। और बनाने के बाद सिर्फ कॉपी में बना के आपको नहीं रखने हैं, उससे इंग्लिश आपकी इंप्रूव नहीं होगी। ट्राई टू स्पीक दैम, आप कोशिश करें उनको बोलने की। बहुत ही basic, she plays cricket, she cooks food, ठीक है, दे वॉच टीवी, इस तरीके से जो बेसिक छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं उनको बोलने की आप कोशिश करें, ठीक है। अब इसी के नेगेटिव पे हम पहुँच जाते हैं। सिंपल Present tense में अगर कोई sentence आपको नेगेटिव में बनाना है, किसका, सिंपल Present tense का नेगेटिव sentence. नेगेटिव के नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि जिसमें हमें नहीं उपयोग करना है, नहीं जो है ना वो आएगा हिंदी के सेंटेंसेस, क्योंकि हमारी क्या है, जब हम हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेशन सीखते हैं, या क्योंकि हमारी डेली की जो लैंग्वेज है वो बेसिकली सबके घरों में हिंदी ही है, तो नहीं के जो sentence है वो आएँगे इसमें सिंपल। ओके, अब इसमें अगेन क्या रूल है, आई वी यू दे के साथ हम do not लगाएँगे और वर्ब का बेस फॉर्म लगा देंगे। ओके, ही she it के साथ डज नॉट लगाएँगे और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे। बस इतना ही नियम है कि जो प्लूरल्स होंगे हमारे उनके साथ do not लग जाएगा, सिंगुलर्स के साथ हमारा डज नॉट लग जाएगा, दोनों में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाएगी। एग्जाम्पल की बात करें, वह क्रिकेट नहीं खेलती है, she doesn't play cricket.
ठीक है? She doesn't play cricket अब आपको लग रहा होगा कि हमने इससे पहले बात किया था कि प्ले के साथ एस जाएगा सिंगुलर में तो कंफ्यूज नहीं होना है। वो एस हमारा वर्ब का जो है वो यहाँ इसलिए कट जाता है क्योंकि यहाँ पे आपने देखा होगा ई एस जो है वो जब हमने लिखा डजेंट तो वहाँ आ गया। तो एक में, जब एक ही sentence में, अब बार बार वो चीज नहीं करेंगे। यहाँ आपने डी ओ ई एस लगाया है सिंगुलर के साथ, ठीक है, इसलिए यहाँ पे प्ले का एस जो है वो वर्ब के का जो एस होता है वो निकल जाता है। ओके, क्लियर। अब हम बात करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? सिंपल Present tense में इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस जिनमें आप कुछ किसी से पूछ रहे हैं, ठीक है, सवाल करने का भाव जिसमें आता है। क्या तुम वहाँ गए थे, गए, क्या तुम वहाँ जाते हो, इस तरीके के है वाले सेंटेंसेस, थे वाले नहीं, वो पास्ट टेंस में हम सीखेंगे। क्या तुम वहाँ जाते हो, क्या वह खेलती है, हैबिचुअल जो है, हैबिट्स में जो आने वाले सेंटेंसेस हैं, ठीक है। तो इसमें क्या रूल है, इसमें डू और डज पहले आ जाएगा। डू किसमें आएगा, वही सिमिलर रूल रहेगा जो नेगेटिव में था। डू आएगा आई वी यू दे के साथ और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। डज आएगा ही she it दे के साथ और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। चेंज क्या हुआ, सब्जेक्ट जो यहाँ पे पहले लग रहा था, डू डज बाद में लग रहा था, डू डज यहाँ पहले आएगा, ठीक है, बीच में आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, उसके बाद वर्ब आ जाएगा और लास्ट में आपका जो ऑब्जेक्ट है वो आ जाएगा, ठीक है। तो डज she play cricket, तो डज पहले आ गया क्योंकि हम सिंगुलर के साथ जो वर्ब sentence है वो फ्रेम कर रहे हैं, ठीक है। तो she does she play cricket और फिर क्वेश्चन मार्क, और उसी पंक्चुएशन मार्क के साथ आपको इसको बोलना है, डज she play cricket, क्या वो क्रिकेट खेलती है, इस तरीके से। ऐसे ही इसमें भी आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के साथ कोशिश करें अलग-अलग जो सेंटेंसेस हैं उनको बनाने की। तो ये हमने तीनों टाइप के सेंटेंसेस की बात कर ली सिंपल Present tense में। Okay, now move to present continuous tense. नाम से ही आपको पता चल रहा है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, ठीक है। तो आई, अब इसमें अलग-अलग रूल है। आई के साथ हमेशा एम आता है, वर्ब आता है, वर्ब के साथ आईएनजी आता है। आप सीधा ऐसे भी लिख सकते हैं कि वर्ब का आईएनजी फॉर्म वो भी चलेगा, प्लस नहीं लगा के आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब वो लिखेंगे, बोथ आर सेम, ठीक है। तो आई के साथ एम आ गया, यू वी दे के साथ आर आ जाएगा, प्लूरल्स के साथ भी आर आएगा, ही she it के साथ और जितने भी सिंगुलर हैं नेम हो सकते हैं, राम हो सकता है, इस तरीके से, तो उसमें इज आ जाएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी तीनों में आएगी, चाहे आप आई के साथ बना लें, सिंगुलर के साथ बना लें या फिर प्लूरल के साथ बना लें, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, she is preparing for the examination, ठीक है, वह परीक्षा की तैयारी कर रही है।
काम चल रहा है, अभी चल रहा है, ठीक है, अभी वो काम कंटिन्यू है। इसी को जब मैं नेगेटिव में बनाती हूँ तो आई के साथ आपका अगेन एम आ गया, नॉट आ गया, एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G, I am not, इस तरीके से। You we they are not, are लग गया, एम लग गया तो एम के बाद नॉट, जिसमें आर लगेगा आर के बाद नॉट, आरंट, आर नॉट, ठीक है। जिनमें ही she it लग रहा है उसमें इज आ रहा था यहाँ पे ये वाले में, ठीक है, तो उसमें इज नॉट, सीधा आर के साथ आरंट, इज के साथ इजंट और एम के साथ आई एम नॉट, इस तरीके से नॉट लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G लगा देना है, ठीक है। जैसे she is not preparing, not preparing, is not, she आ रहा है इसलिए is not, is not preparing for the exam, exam और एग्जामिनेशन बोथ आर सेम। वह परीक्षा की तैयारी नहीं कर रही है, वह परीक्षा की तैयारी नहीं कर रही है, ठीक है। Now interrogative of the same sentence, इसका इंटेरोगेटिव हम बनाएँगे, पहले रूल देख लेते हैं। जहाँ एम आता है आई के साथ उसमें क्या हो जाता है, प्लेसेस इंटरचेंज हो जाते हैं, जैसे पहले वाले में था, ठीक है। सब्जेक्ट जो होता है हमारा वो ले लेता है हेल्पिंग वर्ब की जगह, और जो हेल्पिंग वर्ब है वो आ जाता है पहले। एम आई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G along with the question mark, are you we they plus verb की फर्स्ट फॉर्म I N G और क्वेश्चन मार्क। इसके साथ ही she it plus verb और I N G and question mark लगाना है आपको एंड में। Is she preparing for the exam, is she, ठीक है, इसमें इज आ गया क्योंकि हमने शी के साथ बनाया। शी कैसा है, हम हमारा subject it's a singular subject, ठीक है। तो क्या वह परीक्षा की तैयारी कर रही है, ये हमारा सवाल हो गया। Okay, now move to the third one, present perfect tense, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की अगर मैं बात करती हूँ तो इसमें क्या होता है, हमारा जो सब्जेक्ट होता है उसके साथ हैज और हैव लग जाता है। अभी तक आपको इतना समझ में आ गया होगा कि सिंगुलर कौन से होते हैं सब्जेक्ट्स एंड प्लूरल कौन से होते हैं। इन दो को देख के आपने ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया होगा। एक दिन में आपको ये नहीं सीखना है, अगर आपको नहीं समझ में आता है, अगर आपके बेस थोड़ा स्ट्रांग है, ये दोनों आपको आ रहे हैं क्योंकि दोनों के ऊपर बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएँगे। पहले फर्स्ट देन कंटिन्यूअस, ये दोनों आप साथ में सीख सकते हैं, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। बट जब ये बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाए तभी आपको परफेक्ट वाले जो सेंटेंसेस हैं उनमें मूव करना है, बिकॉज ये थोड़े अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं, ठीक है।
तो अब इसमें क्या होता है, सीधा हैज़ have से शुरू नहीं हो रहा है, ये मैंने जस्ट इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि स्ट्रक्चर हम फॉर्म करते हैं तो ये बहुत बड़ा बन जाता। आपको पता ही होगा कि सबसे पहले हम सब्जेक्ट रखेंगे। सब्जेक्ट के साथ क्या होगा कि हैज़ या हैव आएगा, ठीक है? और हैज़ और हैव कहाँ आएगा? हैज़ आएगा सिंगुलर्स के साथ। अभी तक हमने जो दो बनाए उससे आपको ये क्लियर हो गया सिंगुलर कौन से होते हैं, ही she it या किसी का सिंगुलर नेम। हैव किसके साथ आएगा? आई के साथ आएगा, ठीक है? यू के साथ आएगा, आई यू, ठीक है? वी दे जितने भी होते हैं, या दो पर्सन की जब हम बात करते हैं साथ में, बहुत सारे लोगों की बात करते हैं, तब हम लगाएँगे हैव, ठीक है? तो ये बेसिक है, उसको मैं दोबारा रिपीट नहीं कर रही हूँ, सीधा आपको एक सिंपल वे में बता रही हूँ कि हैज और हैव लग जाता है। Past past participle, past participle form of the verb, मतलब वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ओके, ये लग जाती है। एग्जाम्पल देखते हैं, she has posted the letter, ठीक है, उसने पत्र पोस्ट किया, मतलब लेटर पोस्ट किया, अगर मैं सिंपल भाषा में भी हिंदी में कहूँ कहूँ तो, क्योंकि पत्र आजकल कौन ही बोलने वाला है। उसने लेटर पोस्ट किया मतलब वो काम हो चुका है। हो सकता है एंड में आपको चुका है, चुकी है मिले, वह पत्र पोस्ट कर चुकी है, क्योंकि शी है ना, इससे गर्ल, तो हमने यहाँ पे गर्ल के साथ sentence लिया है तो वह पत्र पोस्ट कर चुकी है, उसने किया, बोथ आर सेम, ठीक है, और उसने कर दिया है, ठीक है, वो भी सेम है, कर दिया है, कर चुकी है, उसने किया, ये सारे सेंटेंसेस इसमें आएँगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, ठीक है। जस्ट वो अभी काम फिनिश हुआ है, राइट now, अभी जस्ट पहले। अब नेगेटिव कैसे आप बनाओगे, हैज हैव लगा दोगे, वही सिंपल है, हैज किसके साथ लगाना है, सिंगुलर के हैव, प्लूरल के आई और यू के इसके साथ, उसमें नॉट लगा दोगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दोगे। वर्ब की थर्ड फॉर्म मतलब पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लगा दोगे। जैसे she has not posted the letter, उसने लेटर पोस्ट नहीं किया, उसने लेटर पोस्ट किया, उसने लेटर पोस्ट नहीं किया, ठीक है। आगे आप देखिए, इसी का इंटेरोगेटिव जब हम बनाएँगे, has have plus subject plus past participle of the form of the verb, मतलब वी थ्री। हैज हैव लग गया, सब्जेक्ट इसमें क्या हो जाता है, हमने बताया था हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाते हैं, सब्जेक्ट बाद में चले जाते हैं। Has she posted the letter, ठीक है, क्या उसने जो लेटर है वो पोस्ट किया, क्या वो लेटर पोस्ट कर चुकी है, क्या उसने लेटर पोस्ट किया, इस तरीके के जो सेंटेंसेस हैं वो आ जाएँगे हमारे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। ये भी आपको ट्राई करनी है, ऐसे और सेंटेंसेस बनाना है, ठीक है, जो सब्जेक्ट है उसको चेंज करते हुए। फाइव सेंटेंसेस हैज के एंड फाइव सेंटेंसेस आप ट्राई करें हैव के आप बनाएँ। Okay, now move to the last one, this is present perfect continuous tense, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है ये। इसमें आपको क्या करना है, हैज़ हैव लगेंगे, कहाँ लगेंगे वो आप जब ये वाले बनाएँगे तो बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा कि हमें ये कहाँ लगाने हैं हैज़ और हैव. उसके साथ बीन लग जाता है, हैज़ बीन, have been, ठीक है, हैज़ या have been लगेगा उसके साथ, बीन जहाँ लगेगा, और यहाँ पे कंटिन्यूअस से ही आपको पता चल रहा है कि कुछ काम परफेक्ट है और कुछ कंटिन्यूटी में है, तो आईएनजी लगेगा ही लगेगा जब हम कंटिन्यूअस की बात करते हैं। ING form of the verb मतलब बीन लग जाएगा और आईएनजी लग जाएगा, ठीक है। The body has been, sorry, the baby has been sleeping well. The baby, baby क्या है हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इसलिए हैज बीन वर्ब की, वर्ब के साथ आईएनजी लग रहा है, दैट्स वाई स्लीपिंग, ठीक है। The baby has been sleeping well, बच्चा अच्छे से सो रहा, सो रहा है, ठीक है, बच्चा अच्छे से सो रहा है, वेल का मतलब है यहाँ पे अच्छे से, ठीक है। देन इसी को जब हम नेगेटिव में करेंगे, हैज हैव लग जाएगा, नॉट बीन लग जाएगा, हैज हैव बीन नॉट नहीं आएगा, हैज हैव नॉट बीन आएगा। ये एक जनरल मिस्टेक है जो हम करते हैं, हैज बीन हैव बीन को इतना ज्यादा इसमें हम याद कर लेते हैं, एक तरीके से रट लेते हैं कि जब नेगेटिव की बारी आती है तो हम यही लिखते हैं हैज नॉट बीन, ठीक है, has been not, have been not, ये कॉमन मिस्टेक है, वो नहीं करनी है आपको। Has not been, have not been, been और हैव और हैज के बीच में हमारा नॉट आएगा, okay. Then I N G form of the verb, the baby has not been, has not been. इस तरीके के जब आप सेंटेंसेस रीड करें और आपसे कहा जाए कि बताओ कौन सा sentence है, तो ये आपकी की होनी चाहिए। हैज नॉट बीन आ रहा है तो नेगेटिव है, किसका बीन आ रहा है, ठीक है, हैज और बीन आ रहा है तो हैज किसको रिप्रेजेंट करता है, प्रेजेंट को करेगा, किसके लिए, जो परफेक्ट कंटिन्यूअस है क्योंकि बीन आ रहा है, तो हैज नॉट बीन हुआ एक negative sentence present perfect continuous tense का। बच्चा अच्छे से नहीं सो रहा है, ठीक है, नहीं सो रहा है। नेक्स्ट है हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में इंटेरोगेटिव। जब आप इसी में क्वेश्चन करोगे, ये इस टाइप के सेंटेंसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं, बट फिर भी हमें यहाँ पे फार्मूला है तो कुछ सेंटेंसेस तो हम डेफिनेटली अपने डेली लाइफ में यूज करते ही होंगे। Has have plus subject, again helping verb पहले आ जाता है, सब्जेक्ट बाद में चला जाता है, ठीक है, प्लस बीन और ING form of the verb along with the question mark, okay. तो हैज द बेबी, कैपिटल आ जाएगा, has the baby been sleeping well, ठीक है, हैज हैव पहले आ गया, फिर बीच में सब्जेक्ट आ गया द बेबी, फिर बीन आ गया, वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ गई, स्लीपिंग वेल एक साथ आएगा, ठीक है। Has the baby been sleeping well, क्या बेबी, अ, क्या बच्चा अच्छे से सो रहा है? Has the baby been sleeping well, ठीक है, क्या वो अच्छे से सो रहा है, सो पा रहा है, इस तरीके से जो सेंटेंसेस हैं वो इसमें आएँगे आपके। तो यहाँ हैज और, अ, जो बीन है, हैज या हैव के बीच में जो सब्जेक्ट है वो आ, आ जाता है, और नेगेटिव में क्या होता है, है, हैज और बीन के बीच में नॉट आ जाता है, ठीक है। अब इसी में आप बहुत सारे सेंटेंसेस देखेंगे जिनमें हमें use of for and since मिलेगा। सिंस डिनोट करता है पॉइंट ऑफ टाइम को, जिसमें कि दिया होगा जैसे 1965, सिंस 1965, सिंस मंडे, ठीक है, सिंस, uh, नाइनटीन्थ ऑफ दिस मंथ, जब आपको पर्टिकुलर टाइम दिया जाएगा, ठीक है। फॉर किसके लिए आएगा? फॉर फाइव इयर्स, ठीक है, फॉर टू आवर्स, हमें नहीं पता कौन से टू आवर्स और कौन सी फाइव इयर्स। सिंस और फॉर का यूज भी हम इसी में करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, ठीक है। तो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में ज्यादातर जो सेंटेंसेस है वो फॉर और सिंस के भी आपको देखने को मिलेंगे। जैसे they have been building the road for six months now, ठीक है, they have been building the road, road को वो बिल्ड कर रहे हैं कब से? फॉर सिक्स मंथ्स नाउ, अब से लेकर पिछले, मतलब छह महीने से, इसका मतलब सीधा हो गया हिंदी में, वो छह महीने से रोड को बना रहे हैं, मतलब पहले की बात भी उसमें हो रही है, ऐसा तो नहीं है कि छह महीने एक ही टाइम में हुए हैं या जस्ट अभी हुए हैं, ठीक है, नहीं है। इसमें क्या होगा कि पहले का समय एक्शन जो है वो पास्ट में शुरू हुआ और अभी भी वो कंटिन्यू है। ऐसे एक्शंस जो पास्ट में शुरू होंगे और अभी भी वो चल ही रहे हैं, उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है, कि वो छह महीने से रोड का काम कर रहे हैं, अभी तो ऐसा तो नहीं है कि वो फिनिश हो गया है, इस तरीके के सेंटेंसेस। तो ये एक डिटेल्ड वीडियो आप बोल सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप बोल सकते हैं जो कि Present Tense का है। इसमें आपके Present Tense के जितने भी डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएँगे और आगे हम इसी तरीके के और वीडियोस देखेंगे जिसमें पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस की भी हम बात करेंगे इसी तरीके से। अगर आपने ये इस तरीके के तीनों जो है, अ, जो टेंसेस अच्छे से कर लिए तो आपका टेंस का जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.